नमस्कार दोस्तों, ऐसा बहुत कम देखने को मिला है कि देश की किसी अदालत के द्वारा एक नोटिस भेजा जाए प्रधानमंत्री जी को, प्राइम मिनिस्टर को नोटिस भेजा जाए, चाहे वो कोई भी कोर्ट हो, चाहे वो supreme court हो, हाई कोर्ट हो या फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ही क्यों ना हो। और एक इंसिडेंट आपको याद होगा, I am sure, जो इमरजेंसी लगाई गई थी उसके पहले जब इंदिरा गांधी जी को नोटिस भेजा गया था, इंदिरा गांधी जी को आना पड़ा था कोर्ट में, और फाइनली आपको याद होगा पूरा प्रकरण किस प्रकार से इमरजेंसी वगैरह लगी थी। लेकिन यहां पर आप देखिए क्या हुआ है कि यूपी की एक कोर्ट ने, इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो जो प्रयागराज है वहां का जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उन्होंने एक नोटिस भेजा है और ये नोटिस में ये कहा है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने यहां पर जो आर्मी यूनिफॉर्म पहना था कश्मीर में, जो दिवाली पर गए थे, आपको याद होगा पिछले साल, तो उस मौके पर यहां पर आप पिक्चर में देख सकते हो पीएम मोदी जी के द्वारा जो आर्मी यूनिफॉर्म पहना गया है उसको लेकर वो क्या कहना चाहेंगे। यहां पर एक केस फाइल किया गया था एडवोकेट के द्वारा और इसी को लेकर पूरा नोटिस है, आप देख सकते हो यहां पर बार एंड बेंच का आर्टिकल है, UP court issues notice to PMO after PM Modi wears Indian army uniform. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे, नियम कानून क्या है, आर्मी का इसको लेकर क्या कभी कुछ कहना था, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी जो एमसीक्यूज हैं वो आपको मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। जैसा मैंने बताया कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, कौन सा, प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, उनके द्वारा नोटिस जारी किया गया। और क्यों किया गया है कि पीएम मोदी पिछले साल दिवाली के मौके पर जब कश्मीर गए थे तो वहां पर आर्मी पर्सनेल का जो यूनिफॉर्म होता है वो उन्होंने पहना था। तो चलिए जल्दी से एक बार जो कश्मीर का दौरा था उसके बारे में हम देख लेते हैं। पिछले साल जैसे मैंने बताया, पिछले साल क्या हर साल आपने देखा होगा जब से प्राइम मिनिस्टर बने हैं प्रधानमंत्री मोदी जी, इनफैक्ट मुझे याद है कि शायद, अ, पीएम बनने से पहले भी जब वो गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे तब भी दिवाली के मौके पर वो जाया करते थे। तो यहां पर क्या था कि जो नौशेरा डिस्ट्रिक्ट है, नौशेरा मैं आपको दिखा देता हूं, ये जम्मू कश्मीर का मैप जैसा कि आप देख पाओगे, यहां पर जो 6 नंबर वाला डिस्ट्रिक्ट आप देख रहे हो ना, यहां पर ये देखिए 6 नंबर वाला डिस्ट्रिक्ट, इसको कहा जाता है आपका रजौरी डिस्ट्रिक्ट, और वहीं पर सेक्टर है नौशेरा सेक्टर जो है, जो कि L S, L O C, line of control के बहुत ही नजदीक है, वहां पर आर्मी की भारी मात्रा में तैनाती रहती है। तो दिवाली के मौके पर वहां पर उन्होंने सोल्जर्स के साथ मुलाकात की और बेसिकली वो हाईलाइट कर रहे थे कि जो गवर्नमेंट का अटेम्प्ट है कि इंडिजीनियस जो कैपेबिलिटीज हैं उसको बढ़ाई जाए। एंड I am sure आपने देखा होगा बजट के समय भी इस बार जो बजट आया है उसमें 68% पैसा जो है वो इंडिजीनियस मतलब हमारे डोमेस्टिक इंडस्ट्री में ही यूज किया जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। तो modern border, modern border infrastructure हो गया, कनेक्टिविटी हो गया, ट्रूप डिप्लॉयमेंट हो गया, हर चीज के लिए सरकार काम कर रही है, ऐसा उनका कहना था। फिर वो फर्दर ये कह रहे थे कि I spend each Diwali with with soldiers, और यहां पर जो करोड़ ऑफ इंडियंस के जो ब्लेसिंग्स हैं वो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। और जो सोल्जर्स हैं वो एक प्रकार से सुरक्षा कवच का काम करते हैं मां भारती के लिए, और साथ ही साथ देश सुरक्षित सो पाए, यहां पर चैन की नींद सो पाए, इसके लिए वो जवानों का शुक्रिया करते हैं। और यहाँ पर उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक की भी बात की थी कि किस प्रकार से हमारे जवान हैं उन्होंने टेररिज्म का बेफिटिंग मतलब कि काफी करारा करारा जवाब दिया है। और यहाँ पर सर्जिकल स्ट्राइक हो गया, कुछ भी हो गया, जब भी टेररिज्म फैलाने की कोशिश की है तो हमने उसको रोकने में कामयाब रहे। तो ये सारी चीजें पिछले साल दिवाली के मौके पर हुई थी। फिर क्या होता है कि दिवाली गुजर जाता है, उसके बाद दिसंबर में दिसंबर में सबसे पहले क्या होता है, एक एडवोकेट हैं जिनका नाम है राकेश नाथ पांडे, उन्होंने एक एप्लीकेशन दर्ज कर दिया वहां के चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के साथ। अब देखिए जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट थे इनका नाम है हरेंद्र नाथ, ठीक है। तो हरेंद्र नाथ ने उस समय क्या किया कि इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को जो कि एडवोकेट राकेश नाथ पांडे ने फाइल किया था कि पीएम मोदी को ये ड्रेस नहीं पहनना चाहिए था, उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। यहां पर जो हरेंद्र नाथ हैं उनका यह कहना था कि ये हमारे ये कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में नहीं आता है, मतलब कि जिस जुरिस्डिक्शन में जाता है वहां पर आप जाइए। बेसिकली वो ये कहना चाह रहे थे कि वहां पर ये जो नौशेरा वाला सेक्टर का जो जुरिस्डिक्शन होगा वहां पर जाकर ही आप इस चीज को कर सकते हो, हम इसके लिए कुछ नहीं करेंगे। लेकिन यहां पर जो एडवोकेट पांडे हैं, राकेश नाथ पांडे, उन्होंने इस कोर्ट के ऑर्डर को चैलेंज कर दिया हायर कोर्ट, मतलब कि जो डिस्ट्रिक्ट जज हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो गया प्रयागराज में, वहां पर इसको चैलेंज कर दिया। और वहां से बेसिकली जो नोटिस है वो आपका प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को भेजा गया है। और डिस्ट्रिक्ट जो जज है वहां पर उनका नाम है नलिन कुमार श्रीवास्तव, उन्होंने यहां पर नोटिस जारी किया है। जब उन्होंने राकेश नाथ पांडे का पूरा आर्ग्यूमेंट सुना, वो क्या कह रहे थे, तो बेसिकली जो पांडे हैं वो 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 कहना चाह रहे थे कि हमने यहां पर जो सेक्शन 156(3 है कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, उसके तहत एप्लीकेशन जारी किया है। अब इसमें होता क्या है ना, सेक्शन 156(3 में कि जो मजिस्ट्रेट होता है उसको एम्पावरमेंट मिल जाती है, मतलब कि उसके पास पावर होती है कि किसी भी कॉग्निजेबल ऑफेंस में यहां पर एक इन्वेस्टिगेशन के लिए ऑर्डर जारी कर सकता है। और इसी के तहत आप देख सकते हो यहां पर जो नोटिस है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को भेजा गया है। अब यहां पर आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि जो पांडे हैं, जो एडवोकेट हैं, वो बेसिकली क्या कहना चाह रहे थे। उन्होंने अपने एप्लीकेशन में जो प्लिया उन्होंने डाली थी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर, उसमें उन्होंने ये कहा कि पीएम मोदी ने ये जो यूनिफॉर्म पहना है it is illegal under section 140 of the Indian Penal Code. अगर आप देखोगे ना सेंट्रल गवर्नमेंट का ये जो इंडियन पीनल कोड एक्ट है उसके अंदर सेक्शन 140 है और यहां पर बेसिकली बताया गया है कि ये जो सोल्जर्स का, सेलर्स का या फिर एयरमैन का कोई भी अगर यूनिफॉर्म किसी प्रकार का जो टोकन है, कुछ भी है उनका, अगर वो पहना जाता है तो वो punishable offence माना जाएगा। और इसी की वजह से यहां पर उन्होंने केस दर्ज कर दिया। और इनफैक्ट यहां पर अगर आप देखोगे तो पनिशेबल कितना है, यहां पर बोला गया है या तो तीन महीने का जेल टर्म सजा हो सकती है या फिर करीब पांच सौ रुपए फाइन लगाए जा सकते हैं या फिर दोनों हो सकता है। ये तो प्रोविजन है आपका जो मैंने आपको बता दिया। तो इसी के तहत अब यहां पर जो नोटिस है वो कोर्ट ने जारी किया है और अगली जो सुनवाई है वो आपकी सेकेंड मार्च को होनी है। तो अब देखना होगा आगे चलकर कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस इसको लेकर क्या कहता है, एडवोकेट क्या कहते हैं इसको लेकर, वो आगे पूरा मामला हम देखेंगे। लेकिन अभी के लिए ये मैटर है आपका। तो अब यहां पर आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि क्या आर्मी ने इसको लेकर कभी बोला है, मतलब कि चलो हमने देख तो लिया, इंडियन पिनल कोड में आप देखोगे तो ये क्लियरली लिखा हुआ है कि वियरिंग गार्ब और carrying token used by soldier, sailor, airman, ये आपका एक punishable offence होगा और यहां पर उसकी जो सजा का प्रोविजन वगैरह है वो भी दिया हुआ है, ये हमें दिख रहा है। लेकिन यहां पर कई सारे तर्क देखे जाते हैं, बहुत सारी चीजें देखी जाती हैं, जो कोर्ट आगे देखेगा वो भी हम देखेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, जो पठानकोट में इंसिडेंट हुआ था ना 2016 में, पठानकोट एयरबेस पर जो इंसिडेंट हुआ था और उसके बाद आपको पता है जो भी कार्रवाई हमारी तरफ से की गई थी, तो वो हमने देखने को मिला था। लेकिन उस इंसिडेंट्स के बाद जो है आर्मी ने यहां पर यह स्टेटमेंट जारी किया था और आर्मी ने यह कहा था कि किसी भी प्रकार का अगर आर्मी का जो ड्रेस है, मतलब उसके पैटर्न का भी अगर ड्रेस पहना जाता है तो ये इलीगल होगा। आप इलीगल तो है ही है, लेकिन इसके साथ साथ ये फैशन स्टेटमेंट भी नहीं हो सकता, मतलब कि लोग इसको फैशन के तौर पर भी नहीं पहन सकते। और सिर्फ ये आम नागरिक के लिए नहीं था, यहां पर इनफैक्ट आर्मी ने, जो आर्मी के स्पोक्स पर्सन थे उन्होंने 2016 में यह भी बोला था कि प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसी हो गई, पुलिस हो गई और भी बाकी जो सेंट्रल फोर्सेज हैं उनको भी वो रिक्वेस्ट करते हैं कि जो आर्मी से रिलेटेड ड्रेस का पैटर्न है आप उसको मत पहनिए, क्योंकि एक प्रकार का फॉल्स अलार्म देता है कि ये पर्सन आर्मी है। क्योंकि पठानकोट वाले इंसिडेंट में क्या हुआ था कि जो टेररिस्ट आए थे वो भी यहां पर आर्मी का ही यूनिफॉर्म एक प्रकार से वो पहन कर आए थे, तो उस तरह से चीजें पता नहीं चल पाती और इसी की वजह से यहां पर आर्मी ने उस समय कह दिया था कि इसको ना पहना जाए। तो आगे देखते हैं क्या होगा। लेकिन यहां पर एक और आपको याद होगा पिछले महीने खबर आई थी, जो आर्मी डे था उस मौके पर यहां पर एक नया कॉम्बैट यूनिफॉर्म हमारे पर्सनल के लिए रिलीज किया गया था। पहले आप देख सकते हो ये ओल्ड वाला था, अब ये न्यू वाला हो गया है। ओल्ड वाले में जैसा कि आप देख पाओगे ओल्ड जो ओलिव ग्रीन है उस कलर का आपको देखने को मिलेगा, ओलिव ग्रीन। और ये नया वाले में जो अर्थन शेड होता है, जो जमीन का जो मिट्टी वाला जो शेड होता है वो आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो डिजाइन है वो ऑपरेशनल कंडीशन के हिसाब से बनाई गई, जैसे डेजर्ट के अंदर या फिर हाई एल्टीट्यूड एरियाज में, जंगल्स में, प्लेन्स में, हर जगह इसको पहना जा सकता है। काफी लाइटर होगा, ब्रीथेबल होगा। और इनफैक्ट यहाँ पर जो कॉटन टू पॉलिस्टर का रेशियो है, कॉटन और पॉलिस्टर वाला जो रेशियो है वो सेवेंटी थर्टी है, सेवेंटी कॉटन है, थर्टी पॉलिस्टर है, जिसकी वजह से अगर सपोज जो यूनिफॉर्म है वो गीला भी होता है, उसको सूखने में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा। मतलब एक प्रकार से जो आज का कंडीशन है बेटर, बेटर यूनिफॉर्म बनाने की बेसिकली कोशिश की गई है। तो आगे देखते हैं क्या होता है यहाँ पर। बट I hope कि ये जो, जो भी पूरा इंसिडेंट हुआ, यहाँ पर नोटिस वगैरह दिया गया है, उससे रिलेटेड जितनी जानकारी थी मैंने आपको दे दिया। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, अभी मैंने आपको बताया इस न्यू यूनिफॉर्म के बारे में, लेकिन इसका जो डिजाइन है, ये जो न्यू यूनिफॉर्म बनाया गया इसका जो डिजाइन है, क्या बता सकते हो कि ये किसके द्वारा किया गया है, कौन से इंस्टीट्यूट है हमारे देश के अंदर जिनके द्वारा ये बनाया गया, आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज है वो यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज में आप जाकर प्ले कर सकते हैं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपको डाउनलोड करिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.